Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं दीपा और स्वागत है Deepa Ke Vyanjan चैनल में। आज जो रेसिपी मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूं वो है lauki के kofte. तो चलिए देखते हैं बनाने की विधि।
इस kofte को बनाने में मैंने बहुत कम मसालों का यूज़ किया है। इसके लिए हमें चाहिए lauki. Lauki को छील लें और इसे मोटे वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लें। मैंने करीब 225 ग्राम lauki ग्रेट किया है। grated lauki को अब हम किसी बड़े बाउल में ले लेंगे ताकि हम इसमें कुछ मसाले मिला सकें। सबसे पहला काम होगा lauki से पानी निकाल लेना। आप इस तरह से हाथों से दबाकर इसका पानी निकाल लें। इस पानी को हम फेंकेंगे नहीं, इसका यूज़ हम ग्रेवी बनाने के लिए करेंगे। इस lauki में हम लेंगे दो बड़े चम्मच बेसन और ज़रूरत के हिसाब से हम बाद में ऐड करेंगे। अब इसमें डाल लें हाफ बारीक कटा हुआ प्याज, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक इंच अदरक बारीक कटा हुआ और इसके साथ डालेंगे हरी धनिया पत्ती बारीक कटी हुई, एक छोटी चम्मच Crushed काली मिर्च, दो छोटी चम्मच Garam masala powder, साथ में डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। इन सब चीज़ों को हाथों से मिलाते हुए एक डो तैयार कर लें। आप जैसे जैसे मिलाना स्टार्ट करेंगे lauki से पानी रिलीज़ होगा और ये खुद के पानी में सन जाएगा, इसलिए हमें अलग से पानी की ज़रूरत नहीं है। यदि आप प्याज और लहसुन प्रेफर नहीं करते तो आप इसे स्किप कर दें। ये डो तैयार हो चुका है। अब हम इसके छोटे-छोटे बॉल्स बनाएंगे इस प्रकार से। बॉल्स का साइज़ आप अपने अनुसार रख सकते हैं। बॉल्स को तलने के लिए मैंने पहले से तेल गरम करके रखा था। अब आप बहुत सावधानीपूर्वक इन बॉल्स को तेल में फ्राई कर लें। गैस का फ्लेम लो रखें। थोड़ी देर के बाद बॉल्स सेट हो जाएंगे। अब आप किसी लैडल से आप इसे चारों तरफ से घुमाते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लें। इन बॉल्स को हम दोबारा फ्राई करेंगे। ये बॉल्स तैयार हो चुके हैं। अब हम इसे निकाल लेते हैं। सेम प्रोसेस से हम दूसरा बैच भी तैयार कर लेंगे।
आप इन बॉल्स को सैलो फ्राई भी कर सकते हैं। जब तक हमारा बॉल्स तल रहा है, अब हम इसके लिए मसाला तैयार करते हैं। मसाला तैयार करने के लिए मैंने एक पैन में दो छोटे चम्मच तेल डाला है। उसमें डाल दिए हैं दो तेज़पत्ता, एक बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची, एक लौंग, हाफ इंच दालचीनी का टुकड़ा, एक छोटा टुकड़ा जावित्री। इन सभी मसालों को चलाते हुए थोड़ी देर फ्राई कर लें। जैसे ही मसाला फ्राई हो जाएगा, हम इसमें डाल देंगे आधा कटा हुआ प्याज। मैंने पूरी सब्जी में एक प्याज यूज़ किया है। आधा प्याज मैंने बॉल्स में डाला है और आधा प्याज मैंने ग्रेवी के लिए यूज़ किया है। इसमें डाल दें आठ से दस कलियाँ लहसुन की, आधी छोटी चम्मच अदरक डाल दें, एक हरी मिर्च और दो medium size के कटे हुए टमाटर। इन सब मसालों को लो फ्लेम पर फ्राई कर लें। हमें मसालों को बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस इसका कच्चापन निकल जाए इतना ही फ्राई करेंगे। इधर दूसरे बैच के बॉल्स भी तैयार हो चुके हैं। इन मसालों को चार से पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर फ्राई कर लें। जैसे मसालों से खुशबू आने लगे, हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। मसाले भुन चुके हैं, गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है मैंने। जब तक मसाले ठंडे हो रहे हैं, मैं आपको बॉल्स को तोड़ के दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं अंदर से काफ़ी सॉफ्ट बना है और ऊपर से क्रिस्पी। इन बॉल्स को एक बार और फ्राई कर लें, जिससे बॉल्स काफ़ी क्रिस्पी बनेंगे। ठंडे हो चुके हैं, अब हम इसका बना लेते हैं एक फाइन पेस्ट। ग्रेवी बनाने के लिए मैंने सेम पैन में तीन टेबलस्पून तेल लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे पिसे हुए मसाले। गैस का फ्लेम लो रखें। कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच Haldi powder, डेढ़ छोटी चम्मच Kitchen king मसाला। आप meat masala भी यूज़ कर सकते हैं। इन सब मसालों को चलाते हुए लो फ्लेम पर फ्राई करें। इसमें मैंने 10 से 12 किशमिश के दाने डाले हैं। आप कोई भी ड्राई फ्रूट अपने अनुसार यूज़ कर सकते हैं। इन मसालों में ही हम डाल देंगे lauki से निकला हुआ पानी और नमक। जैसे ही मसालों से तेल छूटने लगे, इसका मतलब कि मसाला तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं मसालों से तेल छूटने लगा है। इसका कलर काफ़ी अच्छा आया है। अब हम इसमें डाल देंगे एक कप पानी।
मसालों को मिला लें अच्छी तरह से। गैस का फ्लेम लो रखें। ग्रेवी में उबाल आने तक इसे ऐसे चलाते रहें। ग्रेवी को बहुत ज़्यादा थिक नहीं करना है।
गैस का फ्लेम बंद कर दें और इसमें कटी हुई हरी धनिया पत्ती डाल दें। अब हम इस ग्रेवी में lauki के kofte डाल देंगे। ध्यान रखें, किसी भी चीज़ के kofte बहुत जल्दी ग्रेवी एब्जॉर्ब कर लेते हैं, इसलिए खाने से एक या दो मिनट पहले ही आप इसे उबाल लगाएँ और फिर सर्व करें। इससे kofte टूटेंगे नहीं। चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं। Lauki के ये kofte काफ़ी टेस्टी बने हैं और देखने में भी काफ़ी टेम्पटिंग है। आप इसे ज़रूर बनाएं। मुझे पूरी उम्मीद है आप लोग को ये काफ़ी पसंद आएगा।
यदि आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो सेम प्रोसेस से आप अंडा करी, मीट और चिकन बना सकते हैं।
यदि आप लोग को मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि मेरे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोग को मिलता रहे। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।